नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में एक मस्त रिवर्सल स्टॉक को डिस्कस करेंगे जो ऊपर से 40 परसेंट करेक्ट हुआ, लेकिन इस समय हायर वॉल्यूम के साथ एक ब्रेकआउट रहा है और ये स्टॉक है IRFC. रेलवे स्टॉक में अगेन एक मोमेंटम आते दिख रहा है और मुझे लगता है कि आईआरएफसी अगेन 20-30 परसेंट तक की तेजी के लिए तैयार होते दिख रहा है। तो एपिसोड में आगे बढ़े उससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम जो कि बिल्कुल फ्री है उसको ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। IRFC स्टॉक आज लगभग 8 परसेंट की तेजी दिखी। वैसे तो बाजार में भी थोड़ी बहुत रिकवरी रही, लेकिन इतनी नहीं रही जितना कि आईआरएफसी बढ़ चुका है। आईआरएफसी के बढ़ने के साथ ही आज अगर इस स्टॉक में देखेंगे तो जो वॉल्यूम है, कॉमन वॉल्यूम के कंपेरेटिवली जो हाईएस्ट वॉल्यूम रहा था वो थ्री करोड़ ट्वेंटी लाख का रहा था, लेकिन आज की वॉल्यूम लगभग लगभग देखेंगे तो एट करोड़ ट्वेंटी लाख के आसपास का वॉल्यूम है, twenty seven lakh buyer, forty one lakh seller. यानी इस स्टॉक में क्लियरली विजिबल है कि ये जो ट्रेंड रही है ये हायर वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट रहा है और ऐसे breakout easily short term momentum भी देता है। पहली बात तो ये याद रखेंगे कि फोर्थ नवंबर को कंपनी अपना क्वार्टरली नंबर ला रही है, मंडे को चार नवंबर को क्वार्टरली नंबर ला रही है। उसके साथ ही twelfth November which is Monday company recorded रखा है डिविडेंड के लिए। डिविडेंड बहुत बड़े नहीं मिलेंगे, 80 पैसे से वन रुपीज के बीच का डिविडेंड मिल सकता है। और क्वार्टरली नंबर से पहले एक भूचाल आई है, हायर वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हुआ है। अगर इस स्टॉक के चार्ट को मैं आपके साथ साझा करूं तो यहां देखेंगे कि ऊपर से जो ऊपर का प्राइस है, इस प्राइस से स्टॉक जो करेक्ट होते दिखा था टू हंड्रेड थर्टी के प्राइस से लगभग लगभग 42 परसेंट करेक्ट हुआ। उसके बाद यहां देखेंगे तो एक वॉल्यूम, ये कंटिन्यूअस एक वॉल्यूम रहा था, सॉरी ये एक ट्रेंड लाइन रहा था लोअर लो लोअर हाई का। ये ट्रेंड लाइन यहाँ पे देखेंगे, ये ट्रेंड लाइन यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। अब जो भी रिट्रेसमेंट होगी वो बाइंग होगी जब तक कि ये स्टॉक 134 के लेवल को ब्रेकडाउन नहीं करता है। 134 के नीचे व्यू इनवैलिड हो जाएगा। अब यहां से प्रोबेबली इस स्टॉक में ये देखेंगे लगभग लगभग 176, 184 का पहला टारगेट और इसके साथ प्रोबेबली देखेंगे तो 200 220 के लेवल्स को भी हिट कर सकता है। 134 के नीचे गया तो व्यू इनवैलिड। और आईआरएफसी ही नहीं आरवीएनएल भी देखेंगे आज के ट्रेडिंग सेशन में, अगर इंट्राडे लेवल पे देखेंगे तो लगभग लगभग सेवन परसेंट की तेजी रही और सेम एज एक्सपेक्टेड जो रिवर्सल है वो रिवर्सल दिख रहा है। तो ओवरऑल आईआरएफसी को लेकर के मुझे एक शॉर्ट टर्म मोमेंटम दिख रहा है।